बाका के धुरईया में राद के अंधेरे में स्टील के बकसे में बंद एक अग्यात महिला का सब सबक किनारे फेकने का मामला सामने आया है सुभर लोगों की नजर जब सबक किनारे फेके गए बकसे पर पड़ी तब लोग चौक गए और ततकाल धुरईया पुलीस को सड़क किनारे बक्सा पड़ा होने की सूच ना दी गई तब मामले का खुलासा हुआ और उसमें से एक अग्यात महिला की अर्धनगन अवस्था में सव को बाहर निकाला गया घटना बाकाजिला के धुरईया सनहौला मुखे मार के फट्टू चक के मंदिर के पास की है घटना के बारे में बताया जा रहा है कि आज सुबह लोग उठे और सड़क किनारे बंद बक्सा देख कर लोगों निसकी जानकारी पुलीस को दी पुलीस द्वारा बक्से को खोला गया तो उसमें से एक अर्धनगन अवस्था में महिला का सव बरामत किया गया महिला के सरीर पर गहरे जख्म के निसान भी है फिलाल धरया पुलीस घटना स्थर पर पहुँच कर मामले की च्छान बीन करने के साथ ही सब की सिनाक्त की कोसिस में जुटी है सब फेकने के तरी कर फरार होने की आसंका जताई जा रही है गौर तलब है कि सुक्रवार यानि 24 सितंबर को ही पहले चिनन का पंचायर चुनाब हुआ है जिसको लिकर पूरे छेत में सुरक्षा की पुक्ता इंतिजाम थे और जैसे ही चुनाब संपन हुआ कुछ लोग सड़क किनारे सब फे जगे तो कुछ आदमी ने यहां से एक दो आदमी ने फॉन करना चालू किया तो हमको बोला कि यहां बक्सा मिला है और बजरंग वली के पास वह बक्सा रखा हुआ है और उसमें क्या है नहीं वजन बहुत लगता है बक्सा तो फिर परसासन को ख़वर किया गया सबसे पहल अर धन्दंग नावस्था में उसको उसमें पैक कर दिया गया था और उसको निकाल के रखा गया है अभी तर तो उसका सनाक्त ने होत पाया है हम लोग के जनकारी का नुसार।